दो दिन पहले लेह में जवानों से सीधी बातचीत करते हुए चीन को सख्त संदेश देने के बाद पाँच जुलाई रविवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi ने राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद से मुलाकात की। बताया जा रहा है कि इनके बीच राष्ट्रीय व अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों पर चर्चा हुई, जिसमें चीन अहम मसला रहा। शुक्रवार को प्रधानमंत्री अचानक ही लेह के पास निमू पहुंचे थे और स्थिति का जायजा लेने के लिए वहां जवानों को संबोधित किया। प्रधानमंत्री के इस दौरे से भड़का चीन। प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi ने सख्त संदेश दिया था कि भारत शांति प्रिय देश जरूर है, लेकिन कमजोर नहीं। चीन का नाम लिए बगैर उन्होंने उसकी नीतियों पर सवाल खड़ते हुए यह भी संदेश दिया कि भारत के जवान मुंहतोड़ जवाब देना जानते हैं। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी बड़े देश चीन को ही कटघरे में खड़ा कर भारत के पक्ष में हैं। राष्ट्रपति तीनों सेनाओं के कमांडर भी होते हैं। ऐसे में प्रधानमंत्री ने उनसे मुलाकात कर विभिन्न मुद्दों पर जानकारी दी और चर्चा की। राष्ट्रपति भवन ने ट्वीट कर इसकी जानकारी दी। यह मुलाकात ऐसे वक्त पर हुई है जब देश Corona से जूझते हुए बाहर निकल रहा है। राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर परिस्थितियां कठिन हैं।
अगर आप ये Video YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये Video देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।